Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं BA 3rd ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं जनपदीय भाषा साहित्य के, तो उनके लिए कंटेंट लेकर आए हैं। रात में भी हमने आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर दो दो हज़ार बाईस वाला, जिसमें थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस थे, वो अपलोड किया है, उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। वहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनेंगे। और 2021 में आपका एमसीक्यू बेस आया था, तो वो भी मैंने अपलोड किया हुआ है, उसको भी आप चेक कर सकते हैं। क्वेश्चंस के आंसर नहीं दिए हैं, लेकिन वहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं वो आराम से आपको आंसर मिल जाएंगे। जो नहीं मिलेंगे उसको आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, और एक लाइक तो बनता है। बड़े मुश्किल से एक स्टूडेंट से ये आपके लिए प्रोवाइड कराए गए हैं, क्योंकि हमने तो बताया था कि हमारे पास इसका कोई भी मटेरियल नहीं है, तो एक स्टूडेंट्स के थ्रू आप तक ये कंटेंट पहुंच रहा है। तो बने रहिए आप भी उनके साथ और शेयर करते रहिए सभी स्टूडेंट्स को, जैसे उन्होंने हमें शेयर किया आपके लिए, तो आप भी शेयर कीजिए और किसी के लिए। कल पेपर है और बेस्ट ऑफ लक के साथ चलिए आपको बताते हैं किस तरह से आपके जो है, कई बार स्टूडेंट्स के पास ना तो सैम्पल पेपर है ना ही ये बुक है, तो बुक के थ्रू भी आपको काफ़ी चीज़ पता चल जाएंगी। और दूसरी बात ये कि जो आपका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है वहाँ से भी, और मैंने बहुत अच्छे से बताया कि आपको किस प्रकार से अपनी तैयारी करनी है। मैंने एक बताया था कि प्लेलिस्ट बनी हुई है BA 3rd ईयर की, यूओयू यानी कि उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी की, वहाँ पर 202 पेपर का नाम ही लोक साहित्य है। वहाँ से आपका जो है 40% जो है पेपर आराम से क्लियर हो जाएगा, तो उसको आप ज़रूर देख लें। वहाँ पर बुक भी है, बुक से भी आपको हेल्प मिल जाएगी। अब यहाँ पर जो प्रेम पथिक, यहाँ पर पूर्वार्ध, तो ये जो पूर्वार्ध है शाद्रु लव विक्रीण विक्रीडित, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। चलिए थोड़ा थोड़ा मैं जहाँ मुझे लगता है कि मुझे बताना चाहिए वहाँ मैं बताऊँगी, बाकी आप जो है स्क्रीनशॉट लेते जाइए। प्रेम पथिक की ये कविता है जिससे संबंधित क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये वही कविता चल रही है पूरी 105 पेज की ये पीडीएफ है, थोड़ा इसमें टाइम लगेगा आपको। अब यहाँ पर प्रेम पथिक के बारे में सारांश बता दिया गया है, इसका भावा अनुवाद यानी कि इसका आपने देखा होगा प्रीवियस क्वेश्चन पेपर में इसका भावार्थ आया हुआ है, तो यहाँ से इसका भावार्थ देख सकते हैं। पहाड़ी गांव अनेक सौंदर्य से परिपूर्ण होते हैं, यहाँ की बहु बेटियों भी फसल काटने तथा बुआई में अपनी विशेष भूमिका निभाती हैं। तोता कृष्ण गैरोला जी कहते हैं कि संध्या वंदन के समय सिरधुर गाँव का अनुपम दृश्य दिखाई दे रहा है। गायें जंगलों में घर की ओर लौट रही हैं और एक पंक्ति बनाकर शीघ्रता से रंभाती हुई चल रही हैं, जिनकी रंभाने की प्रतिध्वनि पहाड़ों में गूंज रही थी। कुछ दिन पूर्व बनाई गई अपनी बछड़ों में मिलने की व्याकुल हो रही थी। दूध से भरी हुई थनों को लेकर वे गाय घरों के आँगन पार करके उनके लिए बनाए गए स्थान, गौशालाओं की दीवारों तथा उनकी कोनों पर सटकर खड़ी हो गई हैं। हमारे यहाँ शरद ऋतु में भी वनों व खेतों में कुछ न कुछ कार्य होता रहता है। श्रम से थकी हारी बहुएँ संध्या के समय घर के चली आ रही हैं। उनके सिर पर घास व लकड़ी का गट्ठर है। अपने काम को जाते समय अपने शिशुओं को घर में ही छोड़ जाने के कारण उनके लिए फल लाई हैं। शिशु दौड़कर माँ से लिपट जाते हैं। दूसरे भैया बहन के बजाय मुझे अच्छा फल ना दोगी तो देखना, कहकर शिशु अपनी माँ को धमकी देते हैं। कार्तिक माह में होने वाले अनाज को छान कर वह साफ करके बड़े बड़े कोठलों रखा जा रहा है। सभी के घरों में इस समय भरपूर अनाज होता है। सारे गाँव में चारों दिशाओं में खुशहाली, आनंद व शांति छाई है। यहाँ पर गाँव के कुछ निर्धन लोगों ने श्रीधर से अन्न कर्ज के रूप में लिया था, जो अब उसे लौटाने आ रहे हैं। मोटे से श्रीधर सेठ तख्त पर बैठ हाथ में बही खाता लिए बैठे हैं तथा माधव से कह रहे हैं कि बेटा माधव, तुम अब रात्रि में लोगों से अन्न लोगों तो पाथे को अनाज मापनी भर भर कर घुमा फिरा कर भर लेना। गाँव के गरीब उधार लौटाने के लिए अपने बोरे का मुहाना खोल रहे हैं। उपहार स्वरूप कुछ न कुछ भेंट भी लाए हैं। उनसे उधार पहले लिया जा रहा है ताकि उनको लाइन में ना लगना पड़े, उनके समय की भी बचत हो। पाथे में एक श्रमिक का अनाज भरा जा चुका है। तब सेठ जी कहते हैं, हमने आपके अनाज को भर लिया है, यह उन्नीस पाथा ही पाया गया। इस पर चकित होकर वह व्यक्ति कहता है, घर से तो मैं चौबीस पाथा लाया था। अरे महाराज, ऐसा अनर्थ ना करो। इस पर सेठ गुस्सा होकर कहता है, मेरा यह पाथा राजपत्रित पक्के राजशाही मुहर वाला है, तुम मुझे क्यों नाम देते हो, अर्थात मेरी बदनामी मत करो। ऐसी घटना से वह देनदार श्रमिक दुखी व भयतुर हो जाता है तथा निवेदन करता है, अरे महाराज, हमारे माँ बाप अन्नदाता आप ही हैं, बुरे समय में आप ही काम आते हैं। तो इस प्रकार से ये पूरा भावार्थ है। तो आगे चलते हैं, ठीक है। जिस तरह से मेरे पास ये आए हैं पेज में, वैसे ही आपको शेयर कर रही हूँ। तो प्रेम पथिक का सारांश आप तक पहुँच चुका है, तो अगर ये आपके एग्ज़ाम में आए तो उसको आप अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पर एस डी अंडोला नए उभरते रचनाकारों में से हैं, उनके बारे में यहाँ पर बताया गया है। थोड़ा पेज ये सीक्वेंस में नहीं है। तो 2 जनवरी उन्नीस सौ बावन ईस्वी को पिथौरागढ़ के गनोई गंगोली के निकट जमतोला गाँव में जन्मे अंडोला तीन विषयों में परास्नातक की उपाधि प्राप्त कर अध्यापन कार्य से जुड़ गए। वे हिंदी और कुमाऊनी में सामान्य रूप से लिख रहे थे। हिंदी में उनका उपन्यास नींव का पत्थर, हरदा तथा कुमाऊनी, इस तरह के क्वेश्चंस आपके एमसीक्यूज में बन सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। डॉक्टर शेर सिंह बिष्ट, यहाँ पर शेर सिंह बिष्ट के बारे में है। फिर इसके बाद डॉक्टर देव सिंह पोखरिया के बारे में है। फिर उसके बाद जगदीश जोशी जी के बारे में है।
फिर है गढ़वाली भाषा का उद्भव और विकास। इसको यहाँ से आप पढ़ना चाहें तो यहाँ से पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट लेते रहिए फटाफट। फिर यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था कि 202 बुक है तो वहाँ से आप उसको तैयार भी कर सकते हैं। अगर यहाँ से आपको तैयार करना है तो यहाँ से तैयार कर सकते हैं। ये देख लीजिए पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक है। ये शायद दूसरा अब यहाँ पर पेज आ गया है। यहाँ पर बाजारी श्रीनगर की, बाजारी टिहरी की, रागसी, फिर इसके बाद यहाँ पर हिंदी, टिहरी, रावाल्टी, चिंदकोट, ठीक है। फिर इसके बाद है नागपुरिया, दौसलिया, बधाड़ी, राठी, सलाड़ी, टी हरियाली। क्योंकि ये पेपर हमने नहीं पढ़ा है तो थोड़ा इसका, इसके बारे में हमें कम पता है, लेकिन जिससे जैसे हमारे पास पेज आए हैं हम आपसे शेयर कर रहे हैं। ये शायद शब्द अर्थ है यहाँ पर, टिपिकल जो शब्द होते हैं वो हैं यहाँ पर। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, विद्वानों का क्या कहना है। ये सारा गढ़वाली भाषा के बारे में ही है यहाँ पर, ठीक है। इसको यहीं से तैयार करना तो यहाँ से कर लीजिए, नहीं तो बाकी आपके पास मैंने बुक के बारे में बता दिया है, उस बुक से आप इसको तैयार कर लीजिए। स्क्रीनशॉट लेते रहिए जल्दी जल्दी पॉज करके। गढ़वाली भाषा हिंदी के समीप है धीरेन्द्र वर्मा के अनुसार। इसके बाद आपके परसर के रूप में किसका प्रयोग किया गया है? ये जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने हमसे शेयर किया है, ये रुद्रप्रयाग से हैं, उनका कंबल भी दिखाई दे रहा है साथ में। क्रिया हिलोड़ू, ठीक है, इसको आप पढ़ लीजिएगा। कुमाऊनी भाषा का उद्भव विकास, वहाँ पर था गढ़वाली भाषा का उद्भव विकास, अब है कुमाऊनी भाषा का उद्भव विकास। और इसमें देख लीजिए आगे, मुझे लगता है इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, जो आपका गद्य में है उसको आप देख लीजिए सारे को अच्छे से। अब यहाँ पर है शिरोमणि पाठक के बारे में, तो इसको भी आप देखना अच्छे से, ठीक है।
फिर है रामदत्त पंत कविराज, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सबके बारे में आपसे मैंने देखा जो आपका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है वहाँ पर ज़्यादा जो है सबकी जीवनी के बारे में ही पूछा गया है। फिर आप इसको देख लीजिए राजेंद्र बोरा के अनुसार, राजेंद्र बोरा। फिर जुगल किशोर पेटशाली के बारे में है यहाँ पर। अब आते हैं भुग्याल। भुग्याल से क्वेश्चन ज़रूर बनता है, तो पहले इसकी देख लीजिए भुग्याल के बारे में क्या यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, फिर इसका भावार्थ अगर है तो फिर भावार्थ चेक कर लेते हैं। ये पूरा भुग्याल के ही बारे में है यहाँ पर। हरिद्वार में कहीं भी किसी कॉलेज में जनपदीय भाषा नहीं है। चलिए आगे देख लेते हैं। हिंदी में प्रकाशित ये भी शायद दूसरा पेज है, बालम सिंह जनोटी। ठीक है, फिर उसके बाद है दामोदर जोशी देव्यांशु। आपने पढ़ा है पूरे साल तो आप इसको सीक्वेंस में लगा सकते हैं। हीरा सिंह राणा कवि, गिरीश तिवारी, महेंद्र मटियानी। ये पेज नंबर लास्ट में आपको दिखाई दे रहा है तो इनको आप सीक्वेंस से लगा लेना बाद में। फिर यहाँ पर है वंशीधर पाठक, रमेश चंद्र शाह, देवकी मेहरा, गोपाल दत्त भट्ट। फिर इसके बाद है मथुरादत्त मठमाल मठपाल, भवानी दत्त पंत। फिर इसके बाद है तृतीय चरण कुमाऊनी का, बीच में कभी कुछ और आ रहा है यहाँ पर। ठीक है, भुग्याल आ गया बीच में, उसके बीच में ये कुमाऊं वाला क्वेश्चन चल रहा है आपका, कुमाऊनी भाषा का उद्भव और विकास। वैसे तो ये आपको गूगल पे भी मिल सकता है। चलिए जो मेन है उसके पास हम चलते हैं। ये क्वेश्चंस तो आपको जो है गूगल पे भी मिल सकता है। हमें देखना है जो मेन चैप्टर हैं आपके, जो थर्ड यूनिट है, फर्स्ट सेकंड तो आपको आराम से कहीं से भी मिल जाएगा। रामदत्त पंत कविराज के ने क्या कहा है इसके बारे में, कुमाऊनी भाषा के बारे में। अब स्टूडेंट बोलते हैं मैडम धीरे धीरे स्क्रॉल करो। अब धीरे धीरे स्क्रॉल में तो बहुत टाइम, फिर मैंने कहा था कितने पेज की ये वीडियो है, अभी फिफ्टी वन पेज हुए हैं, एक सौ पाँच पेज की वीडियो है ये। भवानी दत्त पंत के बारे में है यहाँ पर, हीरा सिंह राणा कवि के बारे में है।
वही पेज रिपीट हो रहे हैं शायद। चलिए, वैसे मेरे पास पेज हैं, मैं देखूँगी अगर इस पीडीएफ में वो नहीं आए तो मैं उनको अलग से अपलोड कर दूँगी और इसकी मैं शॉर्ट वीडियो भी बनाकर डाल दूँगी। ये पेज वही रिपीट हो रहे हैं बार बार जो हम ऊपर देख चुके हैं। हाँ ये देखिए गौरी दत्त पांडे, वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से आपका हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनेगा। अब इनके बारे में अच्छे से देख लिए, मैं धीरे से इसको स्क्रॉल कर रही हूँ। गौरी दत्त पांडे के बारे में हंड्रेड परसेंट बनेगा यहाँ से क्वेश्चन आपका, कोई डाउट नहीं। गोर्दा के बारे में यहाँ से पूछा जाएगा क्योंकि गोर्दा आपके सिलेबस में है। गोर्दा ने नगण्य से समझे जाने वाले विषय को लेकर राष्ट्रीय महत्व के विषय या कविता के माध्यम से अपनी लेखनी को चलाई। ये सब स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। ये भापर गीत के बारे में भी आपसे पूछा जाएगा, घनस्यारी के बारे में भी पूछा जाएगा। यहाँ पर गुमानी के बारे में उनकी संस्कृत की रचनाएँ हैं, गुमानी की स्फुट रचनाएँ हैं। फिर है कृष्ण पांडे, अनिवार्य कार्य, ये फिर वही आ गया कुमाऊनी वाला, ये दोबारा से रिपीट हो गया यहाँ पर। मुझे लगता है पेज रिपीटेड है सारे।
टाइम हो लिया मैडम मेरा।
ओ चलिए आगे देख लीजिए इसको, सेवेंटी सिक्स पेज हो चुके हैं। ये कुमाऊँ वाला और गढ़वाली भाषा का साहित्य ये आपको कहीं से भी मिल सकता है। जैसे गोर्दा का था वो आपको कहीं से नहीं मिल सकता था, इसलिए वो मैंने आपको दिखाया है। भुग्याल कविता दिखा दी है, प्रेम पथिक दिखा दिया है, वहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। इन्होंने जो डाला है ज़्यादातर इतिहास ही डाल रखा है, मेन तो रह ही गए हैं पॉइंट्स, हो सकता है आगे आ जाए, देख लेते हैं आगे। देख लीजिए सदई, सदई का यहाँ पर भावार्थ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी हंड्रेड परसेंट आपका एग्ज़ाम में पूछा जाएगा इसका भावार्थ। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका जल्दी से। पहाड़ी गांव की युवती की शादी बहुत दूर कर दी गई है, भौगोलिक दूरी, पहाड़ी टेढ़े मेढ़े रास्ते न जा सकी है, न जा सकी वह लंबे समय से मायके, फिर मायके में कोई भाई भी तो नहीं जो लेने आ सके उसकी कुशलता और पूछेगा उससे। धौली गंगा के पार ब्याह युवती सदैव माँ से मिलने को विकल है, इसलिए प्रार्थना करती है वह सीलंग के वृक्ष की घनी छाँव में बैठकर कवि से सीलंग को डाली और उसकी छाँव में विनती करती सैदई सदैई की भाव दशा के अनुपम चित्र उकेरा गया है। ठीक है, इसका भावार्थ और आगे आप देख सकते हैं क्या है। पेज नंबर एटी टू, अब पहले चेक कर लेते हैं। Page number eighty three, eighty two के बाद एटी थ्री सीक्वेंस से है ये। फिर दूसरा इसका भावार्थ यहाँ पर है। ठीक है, एटी थ्री के बाद कौन सा पेज नंबर यहाँ पर है, वन फिफ्टी वन आ गया यहाँ पर। अब ये वन फिफ्टी वन में क्या है पता नहीं। ठीक है, यहाँ पर कौन है तू का भावार्थ है, इन्होंने भावार्थ दिए हैं सारे। कोई बात नहीं, भावार्थ भी आप तक पहुँच गए तो भावार्थ ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। स्क्रीनशॉट लेते रहिए फटाफट। वृक्षन को मिलाप, ये आपकी कविता है। चलिए आगे चलते हैं। ये पेज नंबर है वन फिफ्टी सिक्स। चलिए ये वन सिक्सटी आ गया अब यहाँ पर फिर से। कत्था हुड़ुक कथ गैड़, ये भी पूछा गया था क्वेश्चंस प्रीवियस क्वेश्चन पेपर में। अब ये पेज नंबर पता नहीं वन फिफ्टी नाइन है। ये फिर कुमाऊनी के बारे में ही है यहाँ पर भी। बरसात की शाम, भावानुवाद है इसका, बरसात की शाम का, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर है हमारी कुमाऊँ, हमरो कुमाऊँ, कुमाऊनी कवि गोर्दा काव्य दर्शन से है ये। फिर पहाड़ा का हाड़, ये भी पूछा गया था। 155 पेज। कौन छो कौन छे तू, ये पेज नंबर आपको देखकर सीक्वेंस से लगाने पड़ेंगे। यहाँ पर 150 पेज आ गया। फिर ये पहाड़ की हड्डियाँ, भाव है, इसका भावार्थ है। ठीक है, अगर भावार्थ भी आप तक पहुँच गया तो मुझे लगता है बहुत अच्छा आपके लिए हो चुका है। और ये जो बुक्स के थ्रू आप तक कंटेंट पहुँचा है, इसमें कहीं ना कहीं आपका पेपर में सिक्सटी परसेंट हेल्प आराम से हो जाएगी और आपका पेपर सिक्सटी सेवेंटी अबाव आराम से चला जाएगा। फिर है वृक्षों का विलाप, बहुत अच्छा है ये भी, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ से भी प्रश्न हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। फिर है चौ चौमासी की चौमासी की के बारे में। अब ये पेज नंबर वन फोर्टी एट है, देख लेना इसको मिलाकर किससे ये मिल रहा है। ठीक है, पेज नंबर फोर्टी सिक्स आ गया यहाँ पर। शेरदा अनपढ़ के बारे में यहाँ पढ़ लेना, पूरा इनके बारे में जीवनी टाइप में दे रखा है और ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है, इसके बारे में भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब पेज नंबर, अब ये गोर्दा का जो गोर्दा वहाँ छूट गया था आधा, गोर्दा यहाँ पर है आधा। ठीक है, वन फोर्टी वन।
बाकी मैं देखती हूँ शाम में आपके लिए जो ये पीडीएफ है, ये टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूँगी, वहाँ से आप इसको उठा लेना और फिर सीक्वेंस वाइज इसकी तैयारी आप कर लेना। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ, प्लीज़ इसको शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा, जिससे लाइक के साथ साथ ये उन स्टूडेंट तक पहुंच जाए जिसको इसकी बहुत ज़रूरत है और उनका पेपर भी अच्छे से जाए आपकी तरह ही। और कमेंट बॉक्स में कमेंट के साथ साथ अपनी क्वेरीज के साथ साथ फीडबैक ज़रूर भेजा करें, हमें आपके फीडबैक का इंतज़ार रहता है। और सब्सक्राइब कर लीजिए, दस तारीख को जिनका भी एनवायरनमेंट का पेपर है उसकी तैयारी करते रहिए। हिंदी मिरर और न्यू न्यू कंटेंट जल्दी ही अपलोड करने की कोशिश करेगा। और लाइक देखते हैं, इतनी मुश्किल से आप तक ये कंटेंट पहुंच रहा है, आज लाइक देखते हैं इस वीडियो पर आप कितने करते हैं।